आज जी आज आपको बॉक्सेस टिक करवाते हैं। A house full of classical vibes 8500 square feet covered area इसके साथ साथ सिक्स बेडरूम्स इस घर में आपको देखने को मिलेंगे। इंटीरियर आपको इंस्पायर्ड लगेगा ओल्ड मुगलिया दौर से। तो इस घर के एक्सटीरियर और इंटीरियर प्रोफाइल बहुत ही आउटस्टैंडिंग है। स्टार्ट करते हैं इस घर की full video. Asad Ali watching Apna Ghar dot P K. आज हमारे पास मौजूद है 24 marla house and we are standing at Bahria Town Rawalpindi. इस घर के हवाले से कुछ चीज़ें मैं आपको शुरू में बता दूं कि ये वाला घर एक्सट्रीम क्लासिकल स्टाइल के अंदर फॉल कर रहा है और अगर आपको मॉडर्न या मिनिमलिस्ट डिज़ाइन के घर पसंद हैं तो आप ये वाली वीडियो जो है वो स्टार्ट में स्किप कर सकते हैं। आ, ये वाला घर आपको कहीं ना कहीं फ्लैशबैक्स में ले जाएगा मुगलिया दौर में, कोई अकबर बादशाह के दौर में, क्योंकि इस घर के इंटीरियर्स में कुछ ऐसे एलिमेंट्स स्पेसिफिक दिए गए हैं जो कि मुझे नहीं याद पड़ता कि मैंने रिसेंट टाइम में आखिरी कोई एक साल के अंदर देखे हों किसी भी घर में, स्पेशली रावलपिंडी में। अच्छा जी, घर का फसाड हम देखें 55 इंटू हंड्रेड इसकी डायमेंशंस हैं। अमूमन एक कनाल का जो घर होता है वो 50 इंटू नाइन्टी होता है। This is 55 into hundred which means this is a 24 marla double storey classical designer house. और फसाड वगैरह सब एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले आप लोग इसकी रोड देख लें, 70 फीट वाइड कारपेटेड रोड हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। इंतहाई पीसफुल माहौल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इस वक्त दिन का टाइम है और नो वंडर वाई कि बिल्कुल कोई आमदोरफ्त नहीं है और आ, हर बंदा जो है वो चिल कर रहा है अपने घर के अंदर। सो वॉकिंग डिस्टेंस में हमारे पास यहाँ पे पार्क भी है इस घर के और मस्जिद भी है। फसाड पे भाई हम एक्सप्लेनेशन दे देते हैं कॉम्प्रिहेंसिव। तीन पार्ट्स में मैं इस घर के फसाड को डिवाइड करूँगा। राइट साइड पे हमारे पास मेन आपके कार पोर्च वाली स्पेस है जिसके ऊपर खपराल का इस्तेमाल किया गया है और कनोपी स्टाइल जो है वो आपको ये देखने को मिलेगा। फिर इसके साथ साथ हमारे पास मिड डबल हाइटेड एंट्रेंस है जो कि एक स्पेसिफिक आर्च के डिज़ाइन के अंदर आ रही है और लेफ्ट साइड पे जो है वो इसकी मेन विंडो है, इस घर का फोरहेड है। अच्छा जी, बाहर अगर हम देखें तो हमारे पास यहाँ पे रॉड आयरन का गेट है जो कि अगेन क्लासिकल स्टाइल है, तो गोल्डन और ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन में देखने को आपको मिल रहा है। हमारे पास यहाँ पे मार्बल दी गई है। मेन एंट्रेंस में हमारे पास ब्लैक ग्रेनाइट है।
तो घर के अंदर हम एंटर होते हैं like always we will do an honest fair and impartial review of the house जहाँ पे घर के पॉजिटिव्स होंगे मैं वो भी बताऊंगा, जहाँ पे ये घर कुछ चीज़ों में लैक कर रहा है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो आप लोगों ने ये वीडियो पूरी देखनी है। अगर इस वक्त कहीं पे आप लोग स्टक हैं तो ये वीडियो डालें वॉच लेटर में और बाद में इस घर की फुल वीडियो आप लोग देख सकते हैं। लेफ्ट साइड पे हम लोग आ जाते हैं यहाँ से, तो हमारे पास यहाँ पे पार्किंग स्पेस है दो से तीन गाड़ियों की। रिसेंटली सम मानसून सीज़न जो है वो कंक्लूड हुआ है, जिसकी वजह से हल्की फुल्की सीपेज के जो है वो आपको कुछ निशानात यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जो कि मोस्ट ऑफ द हाउसेस में आ जाते हैं और बारिश की वजह से ही होते हैं। आपके जो सीपेज के असरात ज़्यादा नुकसानदेह होते हैं वो आपकी जो सैनिटरी वाली जगहें होती हैं जहाँ पे आपके पाइप के जोड़ वगैरह होते हैं, अगर वहाँ पे हों तो वो आपको ज़्यादा ट्रबल कर सकते हैं। राइट साइड में हमारे पास लॉन स्पेस है, सिटिंग स्पेस है, फैमिली के साथ आप बैठ सकते हैं यहाँ पे शाम को। डबल स्टोरी हाउस, घर के अंदर हम एंटर होते हैं। This is the grand entrance, double heighted. एक पता चल रहा है कि भाई आप किसी घर के अंदर एंटर हो रहे हैं। बेशक ये चौबीस मरला घर है, लेकिन ये एक बड़े फार्म हाउस के गुलबर्ग में जिस तरह आप लोग देखते हैं उस तरह की इसकी मेन एंट्रेंस है। ऑल्दो के वहाँ पे जो है वो आयरन के मेन डोर्स होते हैं, लेकिन यहाँ पे हमारे पास सॉलिड वुड के जो है मेन डोर्स देखने को मिल रहे हैं। राइट साइड पे जो है वो हमारे पास स्पेसिफिक एक टेक्सचर दिया गया है। फिर इसके साथ हमारे पास कुछ आर्चेज हैं, कुछ हमारे पास यहाँ पे रेक्टेंगुलर बॉक्सेस हैं। इसके साथ आ जाएं, बटन्स भी जो हैं वो बिल्कुल घर की थीम के साथ जा रहे हैं। इसकी अगर आप पैटर्न भी देखें, उसका अगर आप कलर भी देखें और उसके अंदर जो ग्लॉस है आप वो भी देखें। दो प्लांटर्स हमारे पास देखने को मिल रहे हैं। अच्छा जी, जगह जगह पे एंट्रेंस पे अल्लाह ताला की कलामात जो है वो यहाँ पे लिखे हुए हैं घर में बरकत के लिए। घर में हम एंटर होते हैं, so this is the double heighted lobby of the house, entrance पे ही दी गई है। अब इसके आ, कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स भी हैं, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं। पॉजिटिव ये है कि आप जब भी किसी मेहमान को अपने घर आप बुलाएंगे और वो एंटर होते ही आपके घर में इस तरह का मंजर देखा देखेगा तो ऑब्वियसली वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस होगा और बहुत सारे चांसेस हैं कि आपके घर में नज़र भी लग सकती है। तो आप लोगों ने अल्लाह का जो कलाम है उसका विर्द करते रहना है और माशाअल्लाह भी कहीं लिख के लगा दें ताकि नज़र ना लगे, क्योंकि नज़र बरहक है। फिर इसके साथ साथ लेफ्ट साइड में हमारे पास यहाँ पे ड्राइंग रूम स्पेस है, राइट साइड पे लिविंग है, किचन है और बैक साइड में हमारे पास बेडरूम्स है। ग्राउंड फ्लोर पे थ्री बेडरूम्स हैं, फर्स्ट फ्लोर पे भी थ्री बेडरूम्स हैं। तो अभी हम इस घर के इंटीरियर को जो है वो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले राइट साइड से, फिर मैं इस सारे एरिया को भी एक्सप्लेन करूँगा और फिर जब हम फर्स्ट फ्लोर पर जा रहे होंगे मैं आपको यहाँ पे इस घर की कीमत भी बताऊँगा। तो राइट साइड पे आ जाए मेरे पास, हमारे पास यहाँ पे लिविंग रूम है। अब एक एक चीज़ को मैं ज़रा एक्सप्लेन करूँगा। हमारे पास यहाँ पे वाटरफॉल की स्पेस है जो कि इस वक्त रनिंग नहीं है। ऑब्वियसली जब आप पानी वगैरह इसका इंस्टॉल करेंगे, रिसेंटली डेंगू सीज़न भी गया है, तो क्लीन वाटर जहाँ जहाँ पे भी खड़ा हुआ है आप लोगों को चाहिए कि उसको अबेंडन कर दें, क्योंकि डेंगू जो है वो साफ़ पानी पे आता है। तो इस चीज़ को भी आप लोगों ने मद्देनज़र रखना है। जो हमारे इंटीरियर के डोर्स हैं सॉलिड वुड के हैं with the deco paint. Deco paint की एक ख़ास फिनिश होती है, एक स्पेसिफिक फिनिश होती है, जो कि अगर आप लोग इसको करीब करके दिखाएं मैट फिनिश में होता है, लेकिन इसकी एक ज़बरदस्त किस्म की लुक आती है जो कि आम आपके जो डोर्स होते हैं, जो वार्निश वाले डोर्स होते हैं, उनमें नहीं आ सकती। फायर प्लेस हमारे पास देखने को मिल रही है, कुछ हमारे पास यहाँ पे आर्चेस वगैरह मौजूद हैं। फिर इसके साथ हमारे पास यहाँ पे कुछ decoration pieces throughout the house, golden colour की सीलिंग आपको देखने को मिल रही है, two ceiling fans with the chandelier. Again depend करता है कि आपको ये चीज़ें पसंद हैं कि नहीं, क्योंकि ये घर थोड़ा सा, मैंने थोड़ा सा नहीं, काफ़ी हद तक क्लासिकल स्टाइल पे कुछ जगहों पे थोड़ी सी चीज़ें आपको जो है वो ओवर भी लगेंगी। हमारे पास यहाँ पे पार्टीशन भी देखने को मिल रही है, ठीक है। इसको मैं ओपन कर देता हूँ और इसको मैं वापस दोबारा क्लोज भी कर देता हूँ। So this is a very nice thing to have कि अगर आपके लिविंग रूम में कोई ऐसे बंदे आ गए हैं, ऑब्वियसली आपकी फैमिली की प्राइवेसी उससे डिस्टर्ब हो रही है, you can close this और बैक साइड भी आपको किचन आएगा। और मैं पर्सनली, अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैं ये नहीं कह रहा कि इससे बाकी लोग मुत्तफिक हों या ना हों, मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि लिविंग रूम के साथ किचन जो है वो मैं प्रेफर नहीं करता। किचन जो है वो डाइनिंग के साथ किया जा सकता है, लेकिन लिविंग रूम के साथ मज़ा नहीं करता। फिर हमारे पास यहाँ पे एक छोटी सी अगेन मीडिया वॉल भी आपको देखने को मिल रही है। फिर इसके साथ हमारे पास ये ओपन किचन है। किचन पे हम लोग आएंगे वहाँ से, फिर इसके सामने we have got the drawing room. आपके मेहमान घर में जब एंटर हों तो पहले आप उनको ड्राइंग रूम में लेके जाएंगे, फिर यहाँ पे लिविंग रूम में लाएंगे। ड्राइंग रूम में थोड़ी देर बैठने के बाद, so this is the drawing room. सामने वॉलपेपर है, टू लाइट्स हैं हमारे पास, बॉर्डर्स वगैरह वही क्लासिकल स्टाइल में आपको देखने को मिल रहे हैं, दो ceiling fans with the chandelier और अगेन स्विचेस वगैरह भी आपको जो नज़र आ रहे हैं वो मैंने आपको जिस तरह बताया कि वो घर की थीम के साथ ही जो है वो कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं। Again way towards the first floor, this is the entrance main घर के अंदर आप जाते हैं। अगेन हमारे पास यहाँ पे स्क्वायर बॉक्सेस देखने को मिल रहे हैं with different patterns and the different wallpapers जो कि अपनी एक स्पेसिफिक थीम दे रहे हैं। फिर हमारे पास नीचे कुछ आर्टिफिशियल ग्रासिंग है, कुछ स्टोन्स हैं। डिपेंड्स कि आपको ये पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा, हर बंदे की अपनी प्रेफरेंस है। uh, मेरे ख्याल से थोड़ी सी ये जगह जो है वो अनयूटिलाइज, अगर यहाँ पे एक छोटा सा स्टोर बना दिया जाता तो मेरे ख्याल से घर की काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग सेव कर सकते थे, स्टोर कर सकते थे। अभी हम घर के बिल्कुल मिड सेक्शन में आ चुके हैं, इसको हम ओपन करेंगे। This is the way toward the kitchen. Just आप रुक जाएं, अब आप दोबारा वापस जाएं यहाँ से। मैं हमेशा की तरह लेआउट प्लान दोबारा से समझाऊंगा ताकि कई बार काफ़ी सारे ऐसे लोग देख रहे होते हैं जो कि जल्दी जल्दी चीज़ों को नहीं समझ पाते। घर के अंदर हम एंटर हुए, double heighted lobby, right side पे हमारे पास यहाँ पे living room, kitchen, left side पे drawing room. This is the main house. घर के अंदर हम एंटर होते हैं तो यहाँ से भी हमारे पास किचन की स्पेस है। बैक साइड पे जो है वो थ्री बेडरूम्स हैं। तो अभी हम जो है वो सबसे पहले किचन पे जाते हैं, फिर इसके बाद हम बेडरूम्स पे जाएंगे। तो किचन हमारे पास एक fully loaded full size kitchen देखने को मिलेगा, जिसमें हमारे पास यहाँ पे इन्वर्टर फ्रिज भी देखने को मिल रही है, microwave, oven, plenty of storage space. And again इसके करीब अगर लेके आ जाएं तो एलईडी लाइट भी इसकी ऑन होगी। और सबसे मेन चीज़ ये है कि जो इसके बॉर्डर्स हैं, जो इसकी स्ट्रिप्स हैं, वो अगेन उसी डिज़ाइनिंग के अंदर हैं जो घर का थीम जो है वो आपको देखने को मिल रहा है। ठीक है, डीको पेंट इसके ऊपर भी हुआ हुआ है, रेफ्रिजरेटर, माइक्रोवेव, ओवन, और इसके साथ साथ जो है वो हमारे पास यहाँ पे स्टोव है, हुड है, वॉश बेसिन, मिक्सर। अब सबसे मेन चीज़ अगर इधर आ जाएँ, ये पाइप अगर आप देखें तो काफ़ी हद तक फ्लेक्सिबल है। मैं इसको अगर फील करूँ, हैंड फील इसकी काफ़ी डिफरेंट और काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल पाइप लगाया गया है ताकि ये ब्लास्ट ना हो। और कभी कभार गर्म पानी आता है तो उसमें ना जो नॉन फ्लेक्सिबल पाइप होता है उसमें आप कह लें कि क्रैक्स पड़ जाते हैं, ठीक है। तो अच्छा मटेरियल यूज़ किया गया है। हमारे पास यहाँ पे बैक साइड पे वर्किंग किचन देखने को मिल रहा है, इसको हम ओपन कर लेते हैं। So this is the working kitchen, जो कि ये भी प्रॉपर एक किचन बनाया गया है और छोटा सा हमारे पास यहाँ पे आप इसको एज अ लॉन्ड्री रूम भी यूज़ कर सकते हैं, इसको आप स्टोर रूम भी यूज़ कर सकते हैं, totally depends upon your own choice, ठीक है। फिर हम यहाँ से चलते हैं बाहर और इसको यहाँ पे इन्होंने अभी ज़रा करीब आ जाएं, इसका हैंडल नहीं लगा हुआ, सो इसको दोबारा ओपन करना would be a very difficult task. तो इसको हम, मेरे भी नाखून भी नहीं बढ़े कि मैं इसको कर सकूँ। सो वीडियो को हम पॉज करते हैं क्योंकि हम इस जगह पर लॉक हो चुके हैं और कैमरामैन को मैं कहता हूँ जाके जो है वो यहाँ से इसको ओपन करें, फिर हम दोबारा ये वीडियो यहीं से स्टार्ट करते हैं। वीडियो हमने पॉज की थी और उसके बाद अभी दोबारा प्ले कर रहे हैं। मैं मुस्कुराए से रहा हूँ कि इधर आ जाएँ। ये पिवट डोर है, ये डोर दूसरी तरफ भी खुल सकता है। सो it was our bad कि हम इसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाए कि उधर भी खुल सकता है। सो, इसके लिए वो मैं भी कहूँ कि हर चीज़ में इतनी, हर घर, इस घर में हर चीज़ कंप्लीट है, तो उन्होंने यहाँ पे अभी क्यों नहीं लगाए हुए हैंडल्स वगैरह। सो खैर यहाँ से आते हैं जी। तो थ्री बेडरूम्स हमारे पास ग्राउंड फ्लोर पे मौजूद हैं जी। टू बाई फोर की हमारे पास यहाँ पे स्पेनिश टाइल्स देखने को मिल रही हैं। This is the bedroom number one. इसको हम सबसे आखिर में विजिट करेंगे। पीछे बैक साइड पे जो दो बेडरूम्स हैं ना भाई, इन्होंने इसमें दमादम मस्त कलंदर किया हुआ है। तो आ जाते हैं बेडरूम नंबर वन में। काफ़ी ज़्यादा एक्सपोज्ड है और काफ़ी चीज़ें इसमें जो है ना आपको उठ के नज़र आएंगी और आपको लगेगा कि ये ज़्यादा जो है उभरी हुई है, लेकिन again depends upon the choice. हमारे काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो इस तरह की डिज़ाइनिंग पसंद करते हैं। पर्सनली मुझे भी अच्छी लग रही है, लेकिन थोड़ा सा जो रेड कलर आ गया बीच में, ये थोड़ा सा तंग कर रहा है। एनीवेज it depends, it depends. तो हमारे पास यहाँ पे वॉलपेपर है, कुछ डिज़ाइनिंग देखने को मिल रही है, एलईडी लाइट्स हैं, अगेन डीको पे पेंट वाले डोर्स। वॉशरूम में आ जाएँ और washroom of this house are class apart. बहुत अच्छे वॉशरूम्स हैं, probably one of the best in the recent times. सबसे पहले हमारे पास वॉल सील्ड, हमारे पास यहाँ पे कबर्ड्स हैं और कबर्ड्स के साइज़, कबर्ड्स की क्वालिटी, कबर्ड्स की फिनिशिंग, इनके हैंडल्स बहुत अच्छे हैं। फिर इसके साथ आ, हमारे पास यहाँ पे वैनिटी देखने को मिल रही है, शॉवर कैबिन और हमारे पास डब्ल्यू सी की जगह। शॉवर के लिए ये जगह दिखा दें, शॉवर के लिए जगह दिखा दें। और हमारे पास लेफ्ट साइड पे डब्ल्यू सी देखने को मिल रहा है जो कि कंसील्ड नहीं है, लेकिन जो टाइल्स यहाँ पे दी गई हैं अमेजिंग टाइल्स, बहुत अच्छी टाइल्स हैं, स्पेशली जिनके टेक्सचर है वो बहुत ही ज़्यादा आउटस्टैंडिंग है। तो आ जाए मेरे साथ।
तो अभी हम यहाँ से चलते हैं towards the second bedroom of the ground floor और ये भी अब मैं रिपीट नहीं करूँगा, लेकिन कुछ चीज़ों में आप लोग इख्तलाफ कर सकते हैं, आपको राइट हासिल, आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है। फैब्रिक कुशनिंग है, बीच में कुछ ग्लास हमारे पास देखने को मिल रहा है। और ये वॉलपेपर उन्होंने प्रॉपर ना मतलब मैं अगर लूँ ये घर तो मैं वॉलपेपर रिमूव करवा के यहाँ पे कुछ और करवा दूँ। मैं, ये मेरी अपनी चॉइस है और आ, हर किसी की अपनी राय है कि वो यहाँ पे क्या करवा सकता है, जिसको ऐसे अच्छा लगे वो ऐसे भी रख सकता है, ठीक है। फिर ये वॉशरूम ज़रा देखने के काबिल है, अमेजिंगली डिज़ाइन वॉशरूम, काफ़ी बड़ा है साइज़ में और एक कनाल के घरों में मेरे ख्याल से ये वाला washroom one of the finest है। काफ़ी डिटेल्स हैं यार वॉशरूम देख के। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे आ, एक टैब मौजूद है, जकूज़ी मौजूद है। फिर इसके साथ हमारे पास यहाँ पे भी वाटरफॉल है कि अगर आप चाहते हैं कि यहाँ से भी पानी नीचे आए। फिर अगर आप इस कर्व को देखें और इसके अंदर जो है वो एलईडी लाइट देखने को मिल रही है, रोप लाइट देखने को मिल रही है। फिर एक शैंडलर भी दिया गया छोटा सा, डब्ल्यू सी के लिए सेपरेट स्पेस दी गई है, ठीक है, इसको सेपरेट कर दिया गया है। नहाने की ये जगह हो गई। फिर इसके साथ one two three four five six six door और डेजर्ट टाइटेनियम जो आजकल आईफोन लॉन्च हुआ है, ये वही वाला कलर है जो आईफोन सिक्सटीन है। आईफोन सिक्सटीन में एक ही खास बात है कि जो डेजर्ट टाइटेनियम है, वरना अदर देन that मुझे तो फिफ्टीन जैसे ही लगा है। एनीवेज, मेन हमारे पास ये आ जाते हैं हम यहाँ पे, and the most important thing is कि हमारे पास यहाँ पे मैग्नीफाइंग ग्लास भी दिया गया, इधर आ जाए। अब इसका बेनिफिट ये है कि इसको जब हम ऑन करेंगे तो आप अपने आप को बड़ा क्लियरली, बड़ा जो है ना, एक एक अपने फेस का स्कार्स और अपने बाल और अपनी स्किन की डिटेल्स देख सकते हैं कि जो कि आपको आम नॉर्मल लिक्विड आई से नज़र नहीं आती। आप सुबह मुँह धो रहे हैं, आपकी कोई चीज़ यहाँ पे लगी रह जाती है। अक्सर होता है हमें ऑफिस में जाते हैं, कोलीग्स बता रहे होते हैं कि भाई ये क्या लगा हुआ है। तो इस तरह की भी यहाँ पे ये मैंने प्रॉबेबली हमने पहली बार देखा है मैग्नीफाइंग ग्लास, इससे पहले नहीं देखा कहीं पे। अच्छा जी, हमारे पास यहाँ पे कमोड भी जो है वो डब्ल्यू सी देखने को मिल रहा है और इसके साथ साथ इसमें कंसील्ड है और कुछ निशेस भी देखने को मिल रही हैं। सो भाई ten out of ten marks for this washroom, बहुत अच्छा लगा मुझे ये वाला वॉशरूम। और यहाँ से हम चलते हैं आगे and we'll go towards the last bedroom of the ground floor. So this is the last bedroom of the ground floor. इसमें एक छोटी सी कबर्ड दी गई है और ये म्यूचुअली अटैच्ड है कहाँ से, आपके ड्राइंग रूम के साथ, क्योंकि ड्राइंग रूम का वॉशरूम और पाउडर रूम भी यहाँ पे है, तो ये म्यूचुअली आप जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये भी दिखा दें एक दफ़ा, ये बिल्कुल मिड में है ड्राइंग रूम के और कहाँ के आ, इस वाले बेडरूम के साथ, तो म्यूचुअली अटैच्ड है। तो इस बेडरूम में कोई ऐसा खास चीज़ नहीं है कि जो मैं एक्सप्लेन करूँ। अभी हम जाएंगे जिस घर के फर्स्ट फ्लोर पे। यूट्यूब की वीडियो हमेशा मेरी कोशिश होती है कि कॉम्प्रिहेंसिव हो, डिटेल्ड हो, इन डेप्थ में हर चीज़ को एनालाइज करूँ, हर चीज़ को स्पेशली मैं जो है वो एक्सप्लेन करूँ। कैमरा मैन आप सब सामने चले जाएँ। और अब ये वाला एरिया मैं जो है वो एक्सप्लेन करता हूँ। रूफ टॉप पे सबसे पहले रूफ टॉप इनको दिखा दें, उस पर डिटेल्स। रेक्टेंगुलर बॉक्सेस हैं, उसके अंदर आपको स्पेसिफिक एक एक टेक्सचर देखने को मिल रहा है, हैंगिंग शैंडलर है। फिर आप यहाँ से आ जाइए विंडोज़ ये वाली जो कि पूरे इस एरिया को ना एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा रही है और उसके अंदर जो स्पेसिफिक एक कर्व देखने को मिल रहा है उसकी एक अलग खूबसूरती है। अब इन सीढ़ियों पे आ जाए, प्रॉबेबली ये सीढ़ियाँ मेरी लाइक हमने जितने भी घर शूट किए हैं उनमें सबसे खूबसूरत लग रही हैं। एक तो द मेन थिंग कि एलईडी स्ट्रिप्स नीचे लगी हुई हैं इसके, रोप लाइट जो होती है, और सबसे अच्छी बात यह कि रोप लाइट कहीं से विजिबल नहीं है, छुपी हुई है, तो उसका सिर्फ लाइट का इम्पैक्ट आ रहा है, सॉफ्ट इम्पैक्ट आ रहा है, इटसेल्फ वो बाहर नहीं आ रहा खुद, ठीक है। फिर इसके साथ हमारे पास यहाँ पे रेलिंग देखने को मिल रही है, आयरन रेलिंग गोल्डन और ब्राउन कलर के साथ। आ, इन स्टेयर्स के अंदर एक स्पेसिफिक फ्लावर्स का पैटर्न भी है जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। यहाँ से ऊपर आ जाते हैं तो फर्स्ट फ्लोर पे हम आ चुके हैं जी, बहरिया टाउन रावलपिंडी में हम लोग खड़े हुए हैं। ट्वेंटी फोर मरला हाउस है ये, सेवनटीन करोड़ इस घर की आस्किंग प्राइस है। थ्री बेडरूम्स ग्राउंड फ्लोर पे हैं, थ्री बेडरूम्स फर्स्ट फ्लोर पे हैं, फिफ्टी फाइव इंटू हंड्रेड इसका साइज़ है। तो अगेन हम स्टार्ट करते हैं दोबारा से इस घर का टूर। फर्स्ट फ्लोर पे आ चुके हैं तो फर्स्ट फ्लोर पे हमारे पास यहाँ पे ये लिविंग रूम है, काफ़ी बड़ा है, काफ़ी स्पेशियस है। हमारे पास यहाँ पे मीडिया वॉल भी देखने को मिल रही है and this place could be used as for the multi multi purposes. इसको आप एज अ प्रेयर रूम भी यूज़ कर सकते हैं, इसको आप चाहें तो रिक्रिएशनल रूम भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप बिलियर्ड टेबल लगा सकते हैं, टोटली डिपेंड्स, ठीक है। बाहर हमारे पास यहाँ पे टेरिस देखने को मिल रहा है और शाम के टाइम आप यहाँ पे ताज़ा हवा लगवा के फैमिली के साथ एंजॉय भी कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा पुरसकून माहौल है इधर। फिर आ जाते हैं and the most important thing, अगर आप इसको देखेंगे तो ये लगेगा ये ओपन है। बेसिकली ये भी मिरर है और उस साइड भी मिरर है, जिसकी वजह से ये वाली जगह लग रही है कि ये उधर से भी ओपन है और उधर से भी ओपन है, लाइक ज़्यादा वाइड लुक दे रहा है। आ जाए राइट साइड पे वॉलपेपर, सीलिंग डिज़ाइन इनको दिखा दें, काफ़ी ज़्यादा अटेंशन है सीलिंग डिज़ाइन के अंदर, डिफरेंट डिज़ाइन देखने को मिल रहा है। फिर हम यहाँ से आ जाते हैं जी और हमारे पास वहाँ पे सामने एक सिनेमा रूम भी है और अगेन यहाँ से एक व्यू दिखा दें इनको डबल हाइटेड एंट्रेंस का, जो कि बहुत ही ज़्यादा आउटस्टैंडिंग लग रही है। अच्छा, ये एक सिनेमा रूम है जिसमें आपको स्टार लाइट्स भी देखने को मिलेंगी और पर्पल कलर का फैब्रिक यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। और अगेन बाहर टेरेस है, आप यहाँ पे बारबेक्यू कर सकते हैं, यहाँ पे आप फिल्म देखें। सो एक प्रॉपर ना एक पैकेज है ये वाली जगह। सामने इनको दिखा दें व्यू।
सो अभी हम यहाँ से चलते हैं बाहर and will go towards the rest of the house. Three bedrooms हमारे पास रहते हैं इस घर के अभी, और स्काई लाइट्स भी हमारे पास यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। So these are the three bedrooms. इस वाले बेडरूम में सबसे पहले चलते हैं। चॉकलेटी स्टाइल के अंदर ये वाला बेडरूम आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है ये चॉकलेट के पीसेस लगे हैं और मैं इनको चक लगाऊंगा तो ये मेरे मुंह में आ जाएगा, ऐसा लग रहा है। और इसके साथ आ, हमारे पास यहाँ पे भी डिज़ाइनिंग बड़े मज़े की वॉलपेपर है अंदर, उसके अंदर एलईडी लाइट है, ऊपर वुडन फ्रेम है, तो it it looks very different. यहाँ पे भी वॉशरूम की गेम काफ़ी अच्छी है, चेक करें मोटिव इसमें। और फिर सामने आप देख लें काफ़ी अच्छी डिज़ाइनिंग है, अटेंशन टू डिटेल इस वॉल के अंदर काफ़ी ज़्यादा है। अगेन मैग्नीफाइंग ग्लास है, W C commode, shower cabin, hanging chandelier, air purifier, ठीक है। और ये देख लीजिए, ये बड़े मज़े के लग रहे हैं। स्टोन्स हैं, वॉल्स हैं और उसके अंदर एलईडी लाइट्स हैं जो कि बहुत ही अच्छा इम्पैक्ट क्रिएट कर रही हैं। अच्छा, इसमें ये साइड्स पे कर रही हैं, अच्छी लग रहा है, लेकिन अगर मिड पे भी होता तो और अच्छा लगता। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और हमारे पास one two three four four five door का कैबिनेट भी हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। फिर यहाँ से हम आते हैं and will go towards the rest of the bedrooms, bedroom number two and the bedroom number three. इनके साथ भी अटैच वॉशरूम है। सीलिंग फ़ैन देखें ज़रा, ऊपर इसकी लाइट है और काफ़ी डिफरेंट लग रही है। और यहाँ पे आ जाएं, ये भी काफ़ी डिफरेंट चीज़ है, फैब्रिक है हमारी, इसकी जो बॉर्डर्स हैं वो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और यहाँ से हम आ जाते हैं जी, वाह वेरी नाइस। वॉशरूम इस, इस बेडरूम के साथ भी बहुत ही आउटस्टैंडिंग है, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन किया गया है। शॉवर के लिए स्पेस, ठीक है, जो कि बिल्कुल सेपरेट कर दी है। टाइल्स बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं। और अगेन इधर आ जाएं, इनको ये दिखा दें कंसील्ड शॉवर, इसकी फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे तो देखने में। फिर अगेन हमारे पास ड्यूअल वैनिटी यहाँ पे देखने को मिल रही है। और अगर आप इनके टैप्स की डिज़ाइनिंग देखें, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है, ठीक है। मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ दोबारा। और मिरर भी काफ़ी अच्छा है। तो अटेंशन टू डिटेल इस घर में दी गई है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आप अगर इन हैंडल्स को भी देखें तो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। यहाँ से आते हैं जी हम लोग और जाते हैं towards the last bedroom of the house, इस घर के फर्स्ट फ्लोर पे जो मौजूद है। तो सिक्स बेडरूम्स टोटल इस घर में देखने को मिल रहे हैं। और अगर आप सिनेमा रूम को भी बेडरूम में कन्वर्ट करना चाहें तो सात हो जाएंगे। ये bedroom again washrooms outstanding throughout the house, बड़ी क्लीन लुक दे रही है अंदर एंटर होते ही। स्पेशली ये वाली जो आपको मेन टाइल नज़र आ रही है और उसके बैक साइड पे जो स्ट्रिप लाइट है और एक इम्पैक्ट वो क्रिएट कर रहा है, बहुत अच्छा। One two three four, four door cupboard है। अगेन सेंटर में हमारे पास जो है वो आ, क्या कहते हैं इसको, वैनिटी। राइट साइड पे डब्ल्यू सी होगा, और सॉरी लेफ़्ट साइड पे डब्ल्यू और राइट साइड पे हमारे पास शॉवर स्पेस है। अगेन टाइल्स बहुत अच्छी हैं। टॉवल हैंगिंग के लिए जगह काफ़ी सारी मौजूद है। सो अगेन फुली रिकमेंडेड और यहाँ से हम चलते हैं towards the roof top of the house इस घर के छत पे हम चलते हैं। तो once again we were at Bahria Town Rawalpindi चौबीस मरला का घर था। और आस्किंग प्राइस इसकी सेवनटीन करोड़ है which is obviously slightly negotiable आप में से किसी ने भी इस घर को परचेज़ करना हो और इस तरह के घर की डिज़ाइनिंग करवानी हो तो Apna Ghar डॉट पी की टीम से आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ से हम लोग चलते हैं जी इस घर के रूफ टॉप पे। हमारे पास वुडन स्टेयर्स देखने को मिल रही हैं प्री फैब्रिकेटेड डोर और काफ़ी ज़्यादा ऊपर जो है वो सर्वेंट रूम है। सर्वेंट रूम नंबर वन उसके साथ attach washroom R C C water tank आपको देखने को मिलेगा। फिर इसके साथ हम इसके रूफ टॉप पे आ चुके हैं। ये आपका मेन जो कि बाहर से आपको कनोपी देखने को मिलती है। So this was the full review of the house hopefully आप लोगों को ये रिव्यू पसंद आया होगा। I have tried my level best के इसमें हर चीज़ जितनी ज़्यादा अटेंशन टू डिटेल्स हैं वो आप लोगों को बता सकूँ। तो करते हैं वीडियो ये कंक्लूड इसी दुआ के साथ कि पाकिस्तान में रहने वाले या पाकिस्तान से बाहर तमाम लोगों को अल्लाह पाक उनकी मर्ज़ी के घर और छत नसीब अता फरमाए। This is Asad Ali signing off अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। दुआ में लाजमी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।